साथियों, एक बार लाल किले से मैंने नागरिक कर्तव्य इसकी भी बात कही है, इस बार मैं उसको दोहराया भी है, बुन्द बुन्द जल से, जैसे विराट समंदर बन जाता है, वैसे ही भारत का एक एक नागरिक, वोकल फ़र लोकल, अगर वोकल फ़र लोकल के मंत्र को जीना प्राण्म कर देगा, तो देश को आत्म निर्भर बनने में अधीक समय नहीं लगेगा, जब सभी देश वासी लोकल के लिए वोकल होंगे, तो उसकी गुंज सिर्फ भारत में नहीं, बलकि पूरी दुनिया में सुनाई देगी, और देखते ही देखते, दुनिया के जो भी मैनुफेक्चरर होंगे, उनको भी मजबूरन भारत में आकर के मैनुफेक्चरिंग के रास्ते पर चलना पड़ेगा, ये ताकत एक-एक नागरिक के अपने आप में तजूर्बे में है, साथियों, आज जिस तेजी से वैश्वीक परिवेश बदल रहा है, वैश्वीक परिद्रश्य बदल रहा है, उतने विश्व को मल्टी पोलर बना दिया है, इसलिए आने वाले समय में बविश्व की गतिवीदियां और सक्रियता का केंद्र कहा होगा, ये बविश्य द्रश्टी बहुत जरूरी हो जाती है, उधान के तौर पर पिछले समय में इंडो प्रसिपिक रीजिन और इंडियन ओसन में सुरक्षा चिन्ताओं को लंबे समय तक नजर अंदाज किया जाता रहा, लेकिन आज ये ख्षेत्र हमारे लिए देश की बड़ी रक्षा प्रात्मिकता है, इसलिए हम नवसेना के लिए बजट बढ़ाने से लेकर उसकी छमता बढ़ाने तक हर दिशा में काम कर रहे हैं, आज चाहे आप्शोर्ट पेट्रोल विसल्स हो, सब्मरीन्स हो, या अयरक्राप करियर्स हो, आज भारत की नवसेना की ताकत अभूत पुर्व गती से बढ़ रही है, इससे आने वाले समय में हमारी नेवी और मजबूत होगी, ज्यादा सुरच्षित, सीलेंस, बहतर मोनिटरिंग और बहतर प्रोटेक्शन से हमारा एक्ष्पोर्ट, मेरिटाइम ट्रेड और मेरिटाइम प्रोड़क्शन भी बढ़ेगा, इससे केबल भारत ही नहीं, बलकि दुनिया के दूसरे देशों और विशेश कर, हमारे पडोसी मित्र राष्टों के लिए, व्यापार और समरुद्धि के नए राष्टे खुलेंगे, साथियों, हमारी यहां सास्त्रों में कहा जाता है, और बहुत महरतपुन के बात कही जाती है, और जिस बात को हमारे लोगों ने समस्कार के रुप में जीया है, हमारी यहां सास्त्रों में कहा गया है, विद्या विवादाया, धनम मदाया, शक्ति ही परेशाम परपिडिनाया, खलच्य साधो विप्रितम एतत, ज्यानाय दानाय चरक्षनाया, अर्था दुष्ट्रकी विद्या, दुष्ट्रकी विद्या, विवाद करने के लिए, धन गमन करने के लिए, और शक्ति दुष्करों को प्रताडित करने के लिए होती है, लेकिन सज्जन के लिए ये ज्ञान, दान और कमजोर की रक्षा का जरिया होता है यही भारत का संस्कार है इसलिए विश्वको शसक्त भारत की जादा जरूरत है